हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खस्ता samosa. ये देखो, आ रही है ना आवाज़। और ये है फेमस इंडियन recipe जो कि बिल्कुल मार्केट स्टाइल में बनाने वाली हूँ आज मैं। और अब मैं इसको आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखो, एकदम खस्ता। चलो अब चलते हैं बनाने के प्रोसेस पर। यहाँ मैंने 700 ग्राम ली है मैदा। मैदा की क्वांटिटी 700 ग्राम है और इसमें मैंने डाल दिया है सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब एक चम्मच भर के इसमें मैंने अजवाइन क्रश करके डाल दिए, दोनों हाथों से मसल के मैंने डाल दिए इसमें। और ज़्यादा खस्ता बनाने के लिए मैं इसमें डालूँगी देसी घी। यहाँ मैंने छोटा चमचा लिया है, चार चमचे मैंने देसी घी डाले हैं और दो चमचा मैंने डाला है इसमें रिफाइंड ऑयल, यानी टोटल मिला करके एक कप के करीब मैंने इसमें मोयन डाला है। अगर आप देसी घी यूज करते हो तो ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनते हैं, एकदम क्रिस्पी और खस्ता समोसे बनते हैं। अब इसको अच्छे से आटे में मिक्स कर लेना है। इस तरीके से दोनों हाथों से मसल मसल के इसको मिक्स कर लेना है। और ये देखो, ये मुट्ठी बंधने लग जाए, इस स्टेज तक इसको मिक्स करना है। अब हम इसका एक डो रेडी करेंगे और इसका डो एकदम टाइट रेडी करना है। और इसमें जो पानी ऐड करेंगे वो बैचेस में ऐड करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि इसका जो डो है वो बहुत ही ज़्यादा टाइट हमें रेडी करना है, इसलिए इसमें बैचेस में पानी यूज करना है। ये देखो, इस तरीके से इसका डो रेडी कर लेना है हमें। और ये डो हो गया है रेडी। अब मैं इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लूँगी और गीले कपड़े से, गीली टॉवल से या कोई भी कपड़ा हो उससे ढक के रख देना है इसको कम से कम 20 मिनट के लिए। अब मैंने यहाँ पर आलू बॉईल कर लिए थे। ये आलू बॉईल करके मैंने इनको ठंडा होने के लिए रख दिया है और ये बिल्कुल ठंडे हो गए और इनका छिलका उतार लिया है और इसको मैं तोड़ लूँगी। इसको एकदम से मैश नहीं करना है। आलू को तोड़ के मैंने रेडी कर लिया है। अब मैं इसका मसाला रेडी करूँगी। यहाँ मैंने लिया है आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच चंकी चाट मसाला और ये भुना हुआ जीरा पाउडर, सूखा धनिया, काला नमक, सफ़ेद नमक और ये थोड़ा सा गरम मसाला और ये है सौंफ। सौंफ मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में ली है, सौंफ को मैंने पीस लिया था। और यहाँ पर ली है ये मैंने काली मिर्च, जो कि होंगी करीब 20-22 काली मिर्च होंगी, ये ले ली है। और ये लिया है मैंने कसूरी मेथी थोड़ी सी। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है थोड़ा सा। ऑयल हो गया है गरम। अब मैं इसमें डाल दूंगी हींग थोड़ी सी और थोड़ा सा जीरा।
अब ये जीरे को भून लेना है। अब मैं इसमें डाल दूँगी जो काली मिर्च थी वो डाल दी है, इनको भी भून लेना है। और यहाँ मैंने थोड़ा सा अदरक लिया था, इसको क्रश कर लिया है, इसे भून लेना है। अब मैं इसमें दो हरी मिर्च काट के डाल दूँगी। हरी मिर्च भी डाल दी है मैंने यहाँ पर। और यहाँ पर जो सौंफ का पाउडर मैंने रेडी किया था, वो डाल दूँगी अभी। फ्रेंड्स, समोसे में मटर पड़ती है, काजू और किशमिश भी पड़ता है तो उसको इस स्टेज पर डालना है। मैं आज नहीं डालूँगी क्योंकि बच्चे लाइक नहीं करते, इसलिए मैं मटर नहीं डालूँगी और ना ही किशमिश और काजू डालूँगी क्योंकि लाइक नहीं करते बच्चे। अगर आपको डालना है तो इसी स्टेज पर डालना होगा वो। और अब मैं इसमें डाल दूँगी आलू जो मैंने रेडी करके रखे थे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और ये जो मसाला मैंने बताया था, जो मसाला रेडी करके रखा हुआ था, वो सारा मसाला एक साथ इसमें डाल देना है। अब मैं डाल दूँगी इसमें लाल मिर्च पाउडर और ये मसाले मैंने सारे डाल दिए हैं। अब मैं इसको कर लूँगी मिक्स अच्छी तरह से, इसको मिक्स कर लेना है। इस तरीके से इसको धीरे धीरे मिक्स कर लेना है, जिससे कि आलू एकदम से मैश ना हो। समोसे के जो आलू होते हैं वो एकदम से मैश नहीं होते हैं। और अब मैं इसमें डाल दूँगी हरा धनिया खूब सारा और इसको भी मिक्स कर लेना है। और ये हमारी समोसे की फिलिंग है रेडी। ये देखो, ये समोसे की फिलिंग रेडी हो गई। अब हम चलते हैं samosa बनाने के प्रोसेस पे। यहाँ डो को हो गए हैं बीस मिनट। अब मैं इसका कपड़ा हटा दूँगी और इसको थोड़ी देर मसल लूँगी। इसको थोड़ी देर पहले मसलना है और फिर बीच में से तोड़ के इसको अच्छी तरह से फिर दोबारा से मसलना है इसको इस तरीके से। और इसका एक रोल तैयार कर लेना है। इसको मसल मसल के एक रोल तैयार कर लेना है इस तरीके से। और एक नाइफ़ लेना है या फिर पिज़्ज़ा कटर लेना है और इसके पेड़े तोड़ लेने हैं इस, इस तरीके से मोटे मोटे पेड़े तोड़ लेने हैं और इसकी लोई बना करके इसको बेल लेना है। अब मैं दिखाती हूँ, ये थोड़ा सा टाइट आटा है तो इसको, इसकी लोई बनाने में थोड़ी डिफ़िकल्टी होगी, बट बन जाएगी आसानी से। और इसको बेल लेना है और इसको ओवल शेप में बेलना है, इसको गोल नहीं बेलना। इस तरीके से इसको ओवल शेप में बेल लेना है और इसको बीच में से कट कर देना है नाइफ की हेल्प से।
इस तरीके से इसको कट कर देना है बीच में से। अब जो एक पार्ट है, इस एक पार्ट के बीचों बीच में जहाँ से हमने कट किया था वहाँ पर हम लगाएँगे थोड़ा सा पानी और इसको करेंगे इस तरीके से फोल्ड। एक कॉर्नर को दूसरे कॉर्नर से मिलाना है। अब मैं दोबारा बता देती हूँ, इस तरीके से इसको फोल्ड करना है और इसको अच्छी तरह से प्रेस करके इसको चिपका देना है। इसको अच्छी तरह से प्रेस करना है और अच्छी तरह से चिपकाना है, नहीं तो हम जब सेकेंगे समोसे को तो ये तेल में खुलने के चांसेस रह जाते हैं। अब हम इसमें आलू का जो मसाला रेडी किया था वो भर दिया है हमने। अब ये जो साइड में से बीचों बीच में जहाँ से हमने चिपकाया था वहाँ से हम एक किनारे से दूसरे किनारे को चिपका देंगे। इस तरीके से इसको चिपका देना है और इसको अच्छी तरह से प्रेस करके चिपकाना है, नहीं तो ये खुल जाएगा सेकते टाइम। ये देखो, ये हमारा samosa हो गया है रेडी। अब हम दूसरी फिलिंग भी कर लेंगे ऐसे ही। अब इसमें भी हमने आलू फिल कर लिया है और इसको पानी लगा करके फिर चिपका देना है इस तरीके से। फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से बनाएँगे तो बिल्कुल मार्केट स्टाइल जैसे समोसे बनेंगे, जैसे मार्केट में मिलते हैं खस्ता समोसे। इसी तरीके से हम और भी फिल कर लेंगे। हमने और भी लोई ली है और उसको बेल लेना है और उसको बीच में से कट करके हम इसी तरीके से हम और भी समोसे बना लेंगे। यहाँ लगाएँगे हम पानी और इसको करेंगे हम फोल्ड इस तरीके से, जैसे मैंने पहले बताया था सेम उसी प्रोसीजर से इसको फोल्ड कर लेना है और इसमें आलू की फिलिंग कर देंगे इस तरीके से और फिर इसके ऊपर फिर पानी लगाएँगे हम और इसको अच्छी तरह से चिपका देंगे। ये ध्यान रखना फ्रेंड्स कि इसको जब चिपकाएँ तो अच्छे से प्रेस करके चिपकाएँ, नहीं तो ये खुलने का चांसेस ज़्यादा रहेंगे इसके। और इसी तरीके से हम सारे समोसे को रेडी कर लेंगे। ये देखो, यहाँ मैंने और भी समोसे फिल कर लिए हैं।
समोसे सारे रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर 700 ग्राम मैदा में 30 समोसे रेडी हुए हैं। और हम अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर, जो कि समोसे का है इम्पोर्टेंट पार्ट। यहाँ मैंने गैस पर तेल गरम करने के लिए रख दिया था और चेक कर लेना है तेल गरम हुआ है कि नहीं। अब मैंने चेक कर लिया है, तेल हो गया है गरम। अब मैं इसमें डाल दूँगी समोसे जो मैंने रेडी करके रखे हुए थे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए, गैस का फ्लेम हाई नहीं होना चाहिए, नहीं तो समोसे ऊपर से जल जाएँगे और ऊपर समोसे पर बबल्स आ जाएँगे। अब देखना है मेरे समोसे में एक भी बबल्स नहीं दिखाई देगा आपको।
लो टू मीडियम फ्लेम पर गैस को रखना है, इसको हाई फ्लेम पर नहीं सेकना, नहीं तो अंदर से तो सिकेंगे नहीं, ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे और ऊपर से चल जाएँगे, ऊपर से जल्दी सिक जाएँगे, इसलिए इसको मीडियम फ्लेम पर सेकना है। और ये समोसे का इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, खस्ता समोसे बनाएँगे तो मीडियम फ्लेम पर सेकना है इसको। और ये देखो, ये सिक चुके हैं समोसे एकदम परफेक्ट। और ये देखो, एक भी बबल्स नहीं है समोसे में। अब मैं दिखाती हूँ आपको सर्विंग प्लेट में। यहाँ मैंने हरी चटनी और मीठी चटनी के साथ सर्व किया है, जो समोसे की चटनी होती है। और मैं इसको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखो कितने खस्ता समोसे बने हैं। ये हैं बिल्कुल मार्केट स्टाइल में समोसे, एक बार ट्राई ज़रूर करना। अब मैं इसको बजा कर के दिखा देती हूँ। ये देखो कैसे कट कट की आवाज़ आ रही है, एकदम खस्ता समोसे हैं। और फ्रेंड्स, गारंटी है आज के बाद आप कभी भी मार्केट से समोसे नहीं लाओगे। एक बार ट्राई ज़रूर करना। अगर video पसंद आती है तो video को लाइक कर देना, फ्रेंड्स में शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अभी के लिए इतने, फिर मिलते हैं, बाय बाय।